नीरे नीरे रेगर गाम गाम मदा दानी दानी रेशा लीदापा मगारे नीरेसा बादी बारी जा नमस्कार, आप सभी का स्वागत करती हूँ चैनल अवीवेक्ती में मैं दोक्टर हिटु मिश्रा आपने चैनल की प्लेइस्ट राग सुगंत के अंतरगत आज की इस वीडियो में राग यमन की बंदीश और उसके अलापतानों को मैं सिखाऊंगी बहुत ही सरलता से, सहचता से, प्यार से तो बिल्कुल जुड़े रही है हमारे चैनल से और जो हमारे आज नए वीवेर्स हैं उन सभी को मैं बताना चाहती हूँ कि हमारे चैनल की जो प्लेलिस्ट है राग सुगंद उसके अंतरगत एक पूरी सीरीज रागों की चल रही है पहले राग विहाग फिर काफी और या भी ये मन की ये सीरीज चल रही है जो कि फोर पार्ट में होती है फोर्स पार्ट में राग का परिजय और उसकी विशिष्टाएं होती है सेकिंड में उसकी बंदिश और थर्ड में अलापतान तथा फोर्थ में राग पर अधारित जो फिल्मी गाने हैं जो आप बहुत ही जिसकी सराहना करते हैं वो होते हैं तो बिल्कुल जुड़े रही है और जल्दी से शेयर भी कीजिए अपने उन सभी मित्रों को जो जानना चाहते हैं ये रागदारी और उसे जुड़े फिल्मी गीतों की बाची तो आईए आगे शुरू करते हैं इस से पहले मैं बताना चाहूंगी की रागओ को सीखें रागदारी को सीखें इस से पहले हमें करना होगा बहुत सारा रियाज लेकिन डरने की बिल्कुल भी जरूवत नहीं है धीरे धीरे अपने सवरों को साधिये तो स्वरो की साधना के लिए मैंने आल्री वीडियो बनाई हुई हैं, आप लिंक पर जाएं और देखें, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक को शेर करूँगी, जिसमें ओम का रियाज, और सा का रियाज, अकार का रियाज, गौवल्स का रियाज और यही सब रियाज आप जब नरंतर करेंगे, फिर आप देखिएगा, कि आप किस तरह से रागों को भी जल्दी से उनकी बन्दिशों को पकड़ेंगे, ताल में भी समझेंगे, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, और हमारी जो बन्दिश है, उसको गाते हैं, यानि कि मैं वारी वारी जाओंगी, पी त इन ताल है, तो और जो इसके, जो ये बन्दिश शुरू होगी, यानि इसका मुखड़ा कहां से होगा, वो होगा, बारवी मात्रा से, ठीके, तो ये सब भी बातें भहुत ध्यान से देखते हुए, हम बन्दिश को सीखेंगे, आप देखिए कैसे, प्रीतम पर मैं वारी वारी जाओंगी, प्रीतम पर जब आवेंगे, मोले मादीर, मैं वारी वारी जाओंगी, प्रीतम पर मैं वारी वारी जाओंगी, प्रीतम पर मैं वारी वारी जाओंगी, खुलबन सेज सवारूगी निशदीन और दारूगी हरमं वरी वरी जाए तो ये बंदिश बहुत ही खुबसूरत सी बंदिश प्रभु श्री किस्न की तो आईए बिल्कुल सीखें आब तो उसके लिए मैं अपनी स्क्रीन को अपनी जो स्वरलिपी है उस तक लेके जाती हूँ और धीरे धीरे आपको समझाती हूँ तो बिल्कुल जूड़े रहिएगा चैनल पर और सीखते रहिए अभिवेक्टी के साथ तो आईए चलते हैं तो आईए शुरू करते हैं राग्यमन की ये बहुत ही खुशूरत सी भल्दिश मैवारी वारी जाओंगी प्रीतम पर स्केल है जीशाल ताल तीन ताल और इसका जो मुकडा है वो बारी मातरा से शुरू करेंगे तो आईए बिला देर किये हुए बंदिश को शुरू करते ह हैं और उसके बाद स्वरलिपी को भी समझें लिए तो पहले ताल लगाती हूं देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस से ग्यारा मैं वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर जब आवेंगे मोरे मादीर वां मैं वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर मैं वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर पापधा पमगारे निरे गागारे मागा पाधा परे रेसा जब आवेंगे मोरे मादीर वां मैं वारी जाओंगी प्रीतम पर ठीक है ना तो आई अब अंत्रा देखते हैं और अंत्रा भी हमारा जो है वो तेरी मात्रा से शुरू होगा एक तू तीन चार पांचे साथ नौ दसी ग्यारा बारा फुल बन सेज सवारूंगी निशा दीन फुल बन सेज सवारूंगी निशा दीन पापा साथ धानी सारे सानी धपार माधा माधा नीदा नीरे नीरे गारे सानी दपार में वारी वारी जाए अब जो दूसरी लाइन है उसको देखेंगे तू तीन चार पांचे साथ नौ दसी ग्यारा फुल बन सेज सवारूंगी निशा दीन पापा साथ धानी सारे सानी धपापा माधा माधा नीदा नीदे नीरे गारे सानी दपार और रारूंगी रवा में वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर, में वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर, जब आवेंगे मोरे मदीर, में वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर, जब आवेंगे मोरे मदीर, में वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर, जब आवेंगे मोरे मदीर, में वारी वारी जाओंगी तो स्थाई के अलाब जो हम कहेंगे वो आज मात्रा के बाद कहेंगे और साथ मात्रा की अलाब होगे तो आईए देखें एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा मैं वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर मैं वारी वारी जाओंगी सा नीरे सा मैं वारी वारी जाओंगी नीरे गारे नीरे सा मैं वारी वारी जाओंगी गारे नीधा नीरे सा मैं वारी वारी जाओंगी चोटे-छोटे अलाब हैं जो बहुत ही बरावर की मात्रा में है बिगनर्स के लिए यह भूक ही helpful सिद्ध होगे तो अप इसमें आप अलाब जो है अकार का भी बना सकते हैं और इसमें ндर वोल अलाब भी बना सकते हैं बहुत ही आसानी से कैसे देखेंगे एक तू तीन चार पांच छे साथार नो दस से ग्यार मैं वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर मैं वारी वारी जाओंगी सार नीरे सा मैं वारी वारी जाओंगी आ, मैं वारी वारी जाओंगी, नीर गारे नीर सा, मैं वारी वारी जाओंगी आ, मैं वारी वारी जाओंगी, गारे नीर धाने रेसा, मैं वारी वारी जाओंगी, मैं वारी वारी जाओंगी, प्रितम पर तो आईए अब हम करेंगे इसमें पंद्रा मात्रा कालाब जी तो आठ मात्रा के बाद नहीं कहेंगे और यह कहेंगे अब हम पूरी लाइं के बाद यानि कि पूरी 16 मात्रा के बाद हम इसमें पंद्रा मात्रा कालाब कहना होगा क्योंकि लास्ट वाली जो हमारी मात्रा है या साथ आठ नो दस ग्यारा मैं वारी वारी जांगी प्रीतम पारे निर्गम पार मदा पाम गारे निर्षा मैं वारी वारी जांगी प्रीतम पारे गाम पारे अगाम पाम गारे अब लास्ट वाला जो हमारा अलाप है आप देख पा रहे हैं तो वो पूरा 16 मात्रा का है तो पूरी लाइन के बाद हमें 16 मात्रा का ही अलाप कहना होगा देखेंगे हाँ एक दू तीन चार पांचे साता नौ दस ग्यारा मैं वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर गामा दानी सानी दपार गामा पापाम दामा गरिसा वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर मैं वारी वारी जाओंगी प्रीतम पर तो आई अब अंत्रे के अलाप कहते हैं आठ मात्रा के बाद आठ मात्रा के अलाप होगे अब हम सोला मात्रा का लाप कहेंगे और वो पूरी लाइन के बाद होगा जान से देखें फूरी चार पांच छे साथ आर नो दस से ग्यारा बारा पुलवन सेज सवारू निशदीन पामदा पामदा निदा सानी रेसा पुलवन सेज सवारू निशदीन और डारू गिहरवन वारी वारी जाँ कि अब तानों को करते हैं स्थाई की तान हाठ मात्र की तान लेंगे आठ मात्र के बाद लेंगे तो पाच्वी मात्रा से हमारी ताने स्टाथ होगी तो आई श्रू करते हैं मैं वारी वारी जाओंगी, नीरे गामा दा नीसा नीदा पामा गरे सा नीसा वारी वारी जाओंगी, नीरे गामा पामा गरे पामा गरे नीरे सा वारी वारी जाओंगी, प्रितम पर अब हम सोला मात्रा के तान कहेंगे, पूरी लाइन के बार मैं वारी वारी जाओंगी प्रितम पार नीरे गारी गाम गाम पाम बाद पाद नीद सा नीरे जा नीद पाम गाम पाम गारे सा वारी वारी जाओंगी प्रितम पार मैं वारी वारी जाओंगी प्रितम पार नीरे नीरे रेगा रेगा गामा गामा मादा मादा दानी दानी रेजा लीदा पामा गारे नीरे सा वारी वारी जांगी प्रीतम पर अब हमारी चो अगली तान है वो 28 मात्रा की तान होगी और वो हम पांची मात्रा से कहेंगे समके बार तो आईए देखें तिन चार पांचे साथ आज नौर दस व्याद मैं वारी वारी जांगी नीरे गारे गामा पामा गरे सा नीत नेरे जांगी प्रीतम पर तो इसमें देखा आपने कि संपर इसमें हमें बाद में छोड़ना है और बहुत ही सुन्दर सी तान एक बन फिर से गा लेते हैं मैं वारी वारी जाओंगी निरे गारे गामा पामा गरे सा निदा निरे जाओंगी प्रितम पार तो आइये वंदर कितानों को सीखते हैं और वो आठ मात्री कितान आठ मात्री के बाद कैसे देखे हैं एक तो तीन चार पांचे सात नों दस ग्यार बारा फुल बनसे ज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ निरगर निरसापुलवान सेज। सवारूंगी निशदिन और डारूंगी हरवा। मैं वारी वारी जाऊंगी प्रितम पर। मैं वारी वारी जाऊंगी प्रितम पर। मैं वारी वारी जाऊंगी प्रितम पर। तो आशा करती हूँ आपको ये बंदिश और उसकी अलापतानों को भूत सरलता से समझाया होगा। और कैसे लगी आपको ये बंदिश और उसको आपको सीखने में कोई असू भी था तो नहीं हुई आप कमेंट द्वारा मुझे बताईएगा। मैंने पूरा प्रेप्यास किया है अच्छी से स्वरलपी देने का और उसको आपको सिखाने का भी। तो बिल्कुल आप इसी तरह से हमारे चैनल से जुड़े रहें और निरंतर अभ्यास करते रहें। और जो हमारे साथ आज नए हमारे विवर्स हैं इस सीरीज का फॉर्स और सेकिंड पार्ट भी मैं आपको इसमें लिंक इसका दे दूँगी आप बिल्कुल इसको पूरा सुनिये का इसके बाद मैं दूसरी बंदिश लेके आऊंगी उसके बाद बहुत सारे फिल्मी गीत है राग यमन पर क्योंकि राग यमन है ही इतना खुरूपसूरत और इतना विस्तृत तो जुड़े रही है हमारे चैनल से अभी व्यक्ति के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में अगले एपिसोड के साथ तब तक के लिए नमस्कार